हेलो गाइस, मेरा नाम है naman और आप देख रहे हैं androwide। और आज की अपने इस वीडियो में हम जानेंगे Redmi 9 Power smartphone की कुछ अंदर की बातें। तो यहाँ पे इस वाली वीडियो में आपको बहुत सारे facts और स्टैट्स देखने को मिल जाएंगे इस वाले स्मार्टफोन से रिलेटेड, क्योंकि इस वाले स्मार्टफोन को यूज़ कर लिया मैंने और काफ़ी सारी टेस्टिंग भी कर ली है इस वाले स्मार्टफोन की, जैसे कि हर स्मार्टफोन की करता हूँ। तो वीडियो में आप एंड तक बने रहिए, वीडियो मिस मत करिएगा, क्योंकि यहाँ पे पूरी वीडियो इन्फॉर्मेशन से भरी हुई है। काफ़ी सारे facts और स्टैट्स मैंने इकट्ठे किए हुए हैं इस वाले स्मार्टफोन से रिलेटेड और काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा मुझे ये वाला स्मार्टफोन इस बजट में, मतलब ग्यारह बारह हज़ार रुपये के हिसाब से ये वाला स्मार्टफोन काफ़ी जगहों पे मुझे काफ़ी अच्छा लगा। बाकी मुझे आपकी तरफ से बस आपका एक लाइक चाहिए। अगर आपकी तरफ से मुझे एक लाइक मिलता है तो मुझे बहुत तगड़ी मोटिवेशन मिलती है। तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिए और चाहें तो आप चैनल को SCBRIBE कर सकते हैं। आपका भी फ़ायदा होगा, मेरा भी फ़ायदा होगा, आपका फ़ायदा होगा आपको अच्छा कंटेंट मिल जाएगा और मेरा फ़ायदा होगा मेरे सब्सक्राइबर्स बढ़ जाएंगे। सबसे पहले बात करते हैं डिस्प्ले की। तो यहाँ पे आपको 6.53 इंचेस की एक फुल एच डी प्लस स्क्रीन मिल जाती है। I P S L C D screen आपको मिल जाती है यहाँ पे। और डिस्प्ले का जो साइज है, बेजल्स हैं, जो वाटर ड्रॉप नॉच है और जो ब्राइटनेस लेवल है वो सब कुछ पोको m2 और Redmi 9 Prime जैसा ही है। बाकी डिस्प्ले क्वालिटी की बात करते हैं तो इस प्राइस के हिसाब से डिस्प्ले क्वालिटी मुझे काफ़ी अच्छी लगी, कलर्स काफ़ी बढ़िया प्रोड्यूस करता है और डिस्प्ले से मुझे कोई शिकायत नहीं लगी। और अगर हम बात करते हैं ब्राइटनेस की, तो यहाँ पे इसमें 400 निट्स की ब्राइटनेस मिल जाती है। अब इस बजट में माइक्रोमैक्स का इन नोट 1 स्मार्टफोन इससे ज़्यादा ब्राइट फील होगा आपको। तो जैसे इस वाले स्मार्टफोन को आउटडोर्स में यूज़ करेंगे, डायरेक्ट सनलाइट में यूज़ करेंगे तो थोड़ी बहुत दिक्कतें हो सकती हैं, ज़्यादा दिक्कत वैसे नहीं होगी, क्योंकि 400 निट्स मतलब ठीक माना जाता है, आउटडोर्स में भी आपको विजिबिलिटी दे देगा। बट हाँ, माइक्रोमैक्स के कंपेरिजन में कम है इसकी ब्राइटनेस। बाकी प्रोटेक्शन की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आपको गोरिल्ला ग्लास 3 की प्रोटेक्शन मिल जाती है और एक थिन फिल्म स्क्रीन प्रोटेक्टर दिया गया है लगा के, जो कि अच्छी बात लगी मुझे। ओटीटी सपोर्ट की बात करते हैं तो यहाँ पे आप फुल एचडी कंटेंट स्ट्रीम कर सकते हैं नेटफ्लिक्स और अमेजन प्राइम वीडियोस पे, तो कोई दिक्कत वहाँ पे आपको नहीं होगी। बैटरी चार्जिंग की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी मिल जाती है, 18 वोट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट है। बॉक्स में आपको 22.5 वोट का अडेप्टर दिया गया है। अब Xiaomi 22.5 वोट का अडेप्टर क्यों दे रहा है बॉक्स में, ये मैं नहीं बता सकता किस लिए दे रहा है, बट 18 वोट को सपोर्ट करता है और चार्जिंग के स्टैट्स आप देख सकते हैं स्क्रीन पे। अब बैटरी बैकअप की बात करते हैं तो डुअल सिम मैं इसमें यूज़ कर रहा हूँ और ओवरऑल बैटरी बैकअप अभी तक इसका मुझे काफ़ी कमाल लगा है, काफ़ी बढ़िया बैटरी बैकअप इस वाले स्मार्टफोन मुझे मिल रहा है। बाकी फुल रिव्यू में मैं पूरे स्टैट्स शेयर करूंगा कि किस तरह से बैटरी बैकअप है इसका, बट अभी तक बैटरी से रिलेटेड कोई इशू मैंने फेस नहीं किया है। ओवरनाइट बैटरी ड्रेन का इशू भी मैंने फेस नहीं किया इस वाले स्मार्टफोन में। परफॉर्मेंस की बात कर लेते हैं तो Qualcomm Snapdragon 662 चिपसेट मिल जाता है। अब इस बजट में एक्चुअली में मीडियाटेक के हीलियो G80, G85 ज़्यादा पावरफुल हैं और मार्केट में उनका दबदबा है आज के टाइम पे। मतलब पोको m2 smartphone ले लीजिए, Redmi Note 9 ले लीजिए, माइक्रोमैक्स का इन नोट 1 ले लीजिए, ये ज़्यादा पावरफुल फील होते हैं अगर हम कंपेयर करेंगे इसे Redmi 9 Power से तो। बाकी 662 टू जो चिपसेट है वो भी काफ़ी डिसेंट है, पावर एफिशिएंट है, तो overall performance day to day uses में आपको उतनी दिक्कत नहीं देगा। हालांकि इसमें थोड़े बहुत यूआई लैग्स मैंने नोटिस किए हैं, लेकिन वो सॉफ्टवेयर या फिर MIUI 12 की वजह से है, ना कि चिपसेट की वजह से। नॉर्मल यूजेस में ये वाला चिपसेट आपको एकदम दिक्कत नहीं देगा, लेकिन फिर भी अगर आप हैवी gaming थोड़ा सा करना चाहते हैं, PUBG, Call of Duty mobile game play करना चाहते हैं, तो उस कंडीशन में थोड़ा सा ये कम बेटर परफॉर्म करेगा अगर हम इसे कंपेयर करेंगे इन नोट वन या फिर पोको एम टू या फिर Redmi 9 Prime से। तो बाकी यहाँ पे मैंने कुछ बेंचमार्क स्कोर्स भी रन किए थे और यहाँ पे कुछ आप कंपैरिजन देख सकते हैं Redmi 9 Power, Micromax in Note 1, Poco M2 और साथ में Realme 7i। तो सारे स्टैट्स आप देख सकते हैं AnTuTu के, और साथ ही Geekbench के स्कोर्स भी आप देख सकते हैं सारे स्मार्टफोन्स के। तो वीडियो को पॉज करके आप देख सकते हैं कि कौन सा वाला स्मार्टफोन परफॉर्म कर रहा है बेटर। और साथ ही इस वाले स्मार्टफोन में U F S two point one storage मिल जाती है। मेरे पास बेस वेरिएंट है सिक्सटी फोर जी बी, इसमें U F S two point one मिलती है। बाकी जो हायर वेरिएंट है one twenty eight G B वाला, उसमें आपको U F S two point two का सपोर्ट मिलता है। तो इस बजट में U F S two point one, two point two का सपोर्ट मुझे काफ़ी अच्छा लगा। डिस्क की रीड एंड राइट स्पीड के स्टैट्स भी आप देख सकते हैं स्क्रीन पे। और बाकी मैंने इस वाले स्मार्टफोन में काइन मास्टर को यूज करके वीडियो रेंडर टेस्ट किया था सेम फाइल का, और उसके स्टैट्स भी आप देख सकते हैं स्क्रीन पे। अब अगर बात करते हैं नेटवर्क स्ट्रेंथ की, तो मुझे इससे कोई शिकायत नहीं हुई। मेरे एरिया में मैंने जियो एयरटेल यूज़ करा और नेटवर्क काफ़ी स्टेबल है और नेटवर्क सेक्शन से रिलेटेड कोई इशू मुझे फेस नहीं हुआ। एक अच्छी बात कि इस वाले स्मार्टफोन में फोर जी प्लस का सपोर्ट आपको मिल जाता है। तो जो मैं हर वीडियो में बोलता रहता हूँ हर स्मार्टफोन के लिए कि भाई फोर जी प्लस है या नहीं है, तो इस वाले स्मार्टफोन में फोर जी प्लस का सपोर्ट मिल जाता है और ये देख के काफ़ी अच्छा लगता है कि कंपनीज एटलीस्ट इस पर काम कर रही हैं। रिसेंटली हमने देखा था माइक्रोमैक्स के इन नोट वन स्मार्टफोन में भी हमें फोर जी प्लस का सपोर्ट मिलता था। तो फोर जी प्लस का सपोर्ट अगर हमारे स्मार्टफोन में होता है और हमारे एरिया में अगर फोर जी प्लस के सिग्नल्स हमारे स्मार्टफोन को मिलते हैं तो वहाँ पे हमें बेटर डाउनलोड स्पीड देखने को मिल जाती है। तो इसलिए मैं कहता हूँ कि फोर जी प्लस काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है और कंपनीज को देना चाहिए। हमने देखा है कि काफ़ी बड़े बड़े महंगे महंगे स्मार्टफोन्स में भी फोर जी प्लस के सपोर्ट नहीं मिलता है, लेकिन इसमें मिलता है, तो ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा। तो इस बात से मैं समझ सकता हूँ कि कंपनीज हम लोग की बातों को एज अ फीडबैक ले रही हैं आज के टाइम पे और उस पर काम कर रही हैं। तो फोर जी कैरियर एग्रीगेशन का सपोर्ट आपको मिल जाता है Redmi 9 Power smartphone में। साउंड परफॉर्मेंस की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे भी ये वाला स्मार्टफोन काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा, क्योंकि इसमें आपको डुअल स्पीकर्स मिल जाते हैं, एक ऊपर एक नीचे। तो साउंड परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा लगा। इसे भी मैंने कंपेयर किया था पोको एम टू और माइक्रोमैक्स इन नोट वन से, और दोनों से बेटर साउंड परफॉर्म कर रहा है इस वाले स्मार्टफोन का। लाउड है, क्लियर है, तो साउंड परफॉर्मेंस इस वाले स्मार्टफोन की काफ़ी बढ़िया लगी मुझे। बस एक चीज़ मैंने नोटिस करी कि दोनों स्पीकर्स जो दिए गए हैं ऑल्टरनेट साइड में है, मतलब टॉप वाला टॉप लेफ्ट में है, बॉटम वाला बॉटम राइट में है। तो अगर आप फोन को ऐसे रख के गेम प्ले करते हैं तो एक स्पीकर को आप ब्लॉक करेंगे। अगर आप वीडियो देखते हैं ऐसे तो कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन अगर आप गेम प्ले करेंगे ऐसे तो एक स्पीकर आपका ब्लॉक होगा, चाहे आप जिस तरफ से भी गेम प्ले करें।
बाकी ईयरफोन में लगा के गेम प्ले करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं होगी। वैसे ये कोई इशू नहीं है, लेकिन बस मैंने सोचा कि आपको बता देता हूँ। बाकी कॉल क्वालिटी और ईयरपीस का वॉल्यूम काफ़ी बढ़िया है, कोई इशू वहाँ पे नहीं फेस होगा आपको। वाईफाई कॉलिंग का सपोर्ट आपको मिल जाता है इस वाले स्मार्टफोन में, नेटिव वीडियो कॉलिंग का सपोर्ट भी आपको इसमें मिल जाता है। अब कॉल रिकॉर्डिंग का सपोर्ट तो आपको इसमें मिल जाता है, गूगल डायलर और गूगल मैसेज एप्लीकेशन यूज करा गया है, तो कॉल रिकॉर्डिंग आप कर सकते हैं, लेकिन दीदी आपकी चुगली कर देंगी। जैसे ही आप कॉल रिकॉर्डिंग लगाएंगे तो यहाँ पे एक दीदी हैं, वो बोलती हैं, सामने वाली पार्टी को भी बता देती हैं कि भाई कॉल रिकॉर्ड हो रही है।
This call is now being recorded.
बाकी अगर gaming की बात करते हैं तो नॉर्मल गेम्स इजीली चल जाएंगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन PUBG, कॉल ऑफ ड्यूटी की बात करते हैं, जैसे मैंने पहले ही बताया कि Micromax in Note 1, Poco M2, Redmi 9 Prime में आपको थोड़ा बेटर एक्सपीरियंस मिल जाएगा। ऐसा ज़मीन आसमान का फ़र्क नहीं है, लेकिन थोड़ा सा फ़र्क आपको वहाँ पे मिलेगा। मतलब इसके कंपैरिजन में उन स्मार्टफोन्स में आपको थोड़ा स्टेबल फ्रेम रेट देखने को मिल जाएंगे, थोड़ा लैग्स आपको थोड़ा कम देखने को मिलेंगे। कैमरे की बात करते हैं तो क्वाड कैमरा सेटअप दिया गया है यहाँ पे। प्राइमरी कैमरा 48 मेगापिक्सल का मिल जाता है और कैमरे का मॉड्यूल भी थोड़ा सा डिफरेंट कर दिया गया है इस बार, जो कि मुझे सही लगा। आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। फ्रंट में आपको 8 मेगापिक्सल का कैमरा मिल जाता है। अगर कैमरा इंटरफेस की बात करते हैं तो यहाँ पे इसमें टिपिकल MIUI 12 का कैमरा इंटरफेस दिया गया है, जो कि मुझे अच्छा लगता है। वीडियोस आप यहाँ पे फुल एच डी 30 एफ पी एस तक शूट कर सकते हैं फ्रंट एंड रियर कैमरा से। और इसके स्टॉक कैमरा में, डिफॉल्ट कैमरा में एक्सटर्नल माइक का सपोर्ट मिल जाता है, तो ये भी मुझे काफ़ी अच्छा लगा। इसके लिए भी मैं बहुत बोलता था कि भाई स्टॉक कैमरा में हमें MIUI के एक्सटर्नल माइक का सपोर्ट नहीं मिलता, लेकिन इस वाले स्मार्टफोन में हमें मिल जाता है। तो मतलब कोई वीडियो हमें शूट करनी हो छोटी मोटी तो हम एक्सटर्नल माइक को यूज़ करके शूट कर सकते हैं स्टॉक कैमरा से। बाकी कैमरा टू ए पे इस वाले स्मार्टफोन में इनेबल्ड है। अब जी कैम मैंने कुछ ट्राई किए थे, लेकिन अभी तक कोई अच्छा चलता हुआ जी कैम पोर्ट नहीं मिला। अगर मुझे कुछ जी कैम पोर्ट मिलते हैं इसके लिए तो मैं वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। तो आप चाहें तो चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। बाकी वीडियो अगर आपको अच्छी लग रही है तो लाइक ज़रूर करिए प्लीज़, ये हमारा विनम्र निवेदन है आपसे। और साथ यहाँ पे आप कुछ कैमरा सैंपल्स देख सकते हैं जो कि मैंने इसके थ्रू कैप्चर किए हैं और कंपेयर भी किया है कुछ स्मार्टफोन्स के साथ, तो वो आप देख सकते हैं। सॉफ्टवेयर की बात करते हैं तो MIUI 12 आपको मिल जाता है, एंड्रॉइड 10 पे चलता है वाला स्मार्टफोन और MIUI के कुछ फीचर्स आपको मिल जाते हैं। तो वही इनबिल्ट स्क्रीन रिकॉर्डिंग मिल जाती है और डुअल ऐप्स और इस तरह से MIUI वाले काफ़ी सारे फीचर्स आपको इसमें मिल जाते हैं। गूगल की AR कोर सर्विसेज का सपोर्ट फिलहाल इसमें नहीं मिलता है आज के टाइम पे, लेकिन ये गूगल की तरफ से प्रोवाइड किए जाने वाला सर्टिफिकेशन है, तो ये हमें बाद में मिल सकता है। अब अगर डिजाइन एंड बिल्ड की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे पीछे की तरफ प्लास्टिक बैक आपको मिल जाता है, थोड़ा सा पैटर्न मिल जाता है प्लास्टिक में खुरदरा सा, जो कि अच्छा लगता है। और ये सनलाइट वाला इफेक्ट बनता है पीछे की तरफ, जो कि मतलब अच्छा लगता है। और यहाँ पे जो Redmi काफ़ी बड़ा बड़ा सा लिखा है, ये मुझे थोड़ा सा कम अच्छा लगा। आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। बाकी बैक में थोड़ा सा कर्व्स भी मिल जाते हैं, तो ओवरऑल डिवाइस थोड़ा सा हैंडी फील होता है। आयर ब्लास्टर आपको मिल जाता है, Three point five headphone jack मिल जाता है, टाइप सी पोर्ट मिल जाता है, ये सब चीज़ें पॉजिटिव हैं, काफ़ी अच्छी हैं। और ट्रिपल स्लॉट आपको मिल जाते हैं, तो माइक्रो एसडी कार्ड आप इसमें इजीली लगा सकते हैं। और यहाँ पे साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाता है, एज अ पावर की भी काम करता है और फिंगरप्रिंट सेंसर की तरह से भी काम करता है। और इसकी स्पीड भी अच्छी है, मतलब फास्ट है, मतलब इस बजट के हिसाब से सही है। और इसका वेट क्या है वो आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं। और बॉक्स में आपको एक टीपीयू सिलिकॉन केस भी दिया गया है, इसकी क्वालिटी भी मुझे अच्छी लगी ओवरऑल। बाकी सिक्स थाउजेंड एम एच के हिसाब से ये वाला स्मार्टफोन बहुत भारी या फिर बहुत बल्कि फील नहीं होता है। पोको एक्स थ्री स्मार्टफोन में मतलब सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी है, लेकिन वो काफ़ी ज़्यादा बल्कि फील होता है, काफ़ी मोटा चौड़ा फील होता है, लेकिन ये काफ़ी मतलब काफ़ी पतला फील होता है उसके कंपैरिजन में। हाँ, यहाँ पे पोको एक्स थ्री में थोड़ा सा बड़ी स्क्रीन मिल जाती है, कैमरे का थोड़ा डिफरेंस है, लेकिन फिर भी ये उससे काफ़ी पतला और हल्का फील होता है। तो दोस्तों आज के वीडियो में फिलहाल इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अगर आपके मन में अभी भी कोई सवाल हो इस वाले स्मार्टफोन से रिलेटेड तो वो आप मुझे कॉमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस हमेशा मिलती रहेंगी। बाकी thanks for watching video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।